Welcome back to my channel study art hub. So आज मैं डिस्कस करूंगी आर्टिस्ट राजा रवि वर्मा के बारे में। राजा रवि वर्मा 28 अप्रैल 1848 ईस्वी में पैदा हुए थे और 2 अक्टूबर 1906 ईस्वी में इनका मतलब देहांत हो गया था और जन्म हो गई है। जन्म केरल के तिरुवनंतपुरम जिले के किलमनूर नामक ग्राम में हुआ था। शिक्षा जो इन्होंने पेंटिंग की एजुकेशन कंप्लीट की है, उनके जो टीचर थे वो थियोडोर जैनसन थे। दूसरे गुरु थे इनके आलमगिरी नायडू। इनकी जो टेक्निक होती थी वो यूरोपियन स्टाइल्स होते थे, मतलब कलर स्कीम जो होता है वो यूरोपियन का इन्होंने कैप्चर किया है। और इनके विषय जो सब्जेक्ट्स मैटर होते थे वो इंडियन माइथोलॉजिकल होते थे, मतलब इंडिया के लोकल और ट्रेडिशंस को कैप्चर किया है इन्होंने अपनी पेंटिंग में। देख लेते हैं इनको कौन कौन से अवार्ड मिले हैं, पुरस्कार। अठारह सौ ईस्वी में इनको बंगाल ऑफ ऑनर अवार्ड मिला। प्रथम पुरस्कार इन्हें कब मिला? तो अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इन्हें प्रथम पुरस्कार मिला, मद्रास के गवर्नर द्वारा प्रदर्शनी में मिला था। अठारह सौ अस्सी ईस्वी में पुणे में प्रदर्शनी गायक वार्ड का स्वर्ण पदक अवार्ड भी मिला है इन्हें। अठारह सौ बानवे ईस्वी में वियना में प्रदर्शनी लगाई थी, वहाँ अवार्ड मिला है उन्हें। और 1904 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने इन्हें केसर हिंद की उपाधि दी, जिसे नाइटहुड की उपाधि कहते हैं, उससे सम्मानित किया गया। और इन्होंने लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना कहाँ और कब की थी? तो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में मुंबई के घाटकोपर नामक स्थान पे इन्होंने इसकी स्थापना की थी। किसके थ्रू? जर्मन टेक्नीशियनों के थ्रू। इस विधि में छापे गए ओलियोग्राफ के नाम से जाना जाता है। मतलब ये जो लिथोग्राफी मशीन लगाया था इन्होंने जर्मन टेक्नीशियनों के थ्रू, उस मशीन को ओलियोग्राफी नाम से जाना जाता है, लिथोग्राफी प्रेस को। और उसकी पहली पेंटिंग कौन सी थी? तो अठारह सौ चौरानवे ईस्वी की शकुंतला का जन्म। अब इनकी पेंटिंग्स देख लेते हैं। सत्यवादी हरिश्चंद्र, शकुंतला दुष्यंत, शकुंतला वियोग, कृष्णा और बलराम, रावण और जटायु, सागर मानमर्दन, वीणा वादिनी, कुलीन महिलाएं, नारी युवती, Maharashtrian women, Nal Damayanti, the galaxy Matsya Gandhi, सब्जी बेचने वाली, तालाब में लौटते हुए, चांदनी रात में सुंदरी, लेडी इन the moonlight इसका इंग्लिश में वर्जन है, इंद्रजीत विषय विजय, इंद्रजीत विजय, माता पुत्र, नायक लेडी, हल लिए हुए महिला, पुष्प वाटिका, मालाबार स्त्री। तो ये जो कुलीन महिलाएं, आपको ये वाला दिख रहा है कुलीन महिलाएं, तो कुलीन महिलाएं और कहाँ पे चित्रित की गई हैं? तो सिगिरिया की गुफा में भी की गई हैं, ये पेंटिंग बनाई गई है।
भारत में कैलेंडर कला के जन्मदाता राजा रवि वर्मा माने जाते हैं। चित्रों में राजकुमार या राजकुमारों में चित्रकार राजा रवि वर्मा को कहा जाता है। यूरोपीय शैली को आधार मानकर भारतीय विषय का चित्र राजा रवि वर्मा ने किया। Film Rang Rasiya fashion of colour Raja Ravi Varma के जीवन पर आधारित है। राजा रवि वर्मा के चित्र शैली विशिष्ट यथार्थवादी थे। राजा रवि वर्मा के चित्र हर घर में शोभा बढ़ाते हैं, लाइक हर घर में एज ए कैलेंडर हैंग होता है इनकी पेंटिंग्स। राजा रवि वर्मा के अधिकांश चित्र चित्रालय आर्ट गैलरी त्रिवेंद्रम में संग्रहित है। राजा रवि वर्मा ने केरल के नारियों के चित्र बनाए थे जो रूबेंस और पीटर पॉल रूबेंस और टिशियन की याद दिलाती है। तो रूबेंस जो थे वो बरूक आर्टिस्ट थे, तो उनका रिफ्लेक्शन पेंटिंग्स में डिपिक्ट होता है राजा रवि वर्मा की पेंटिंग्स में। राजा रवि वर्मा को नाटकीय चित्रकार आनंद कुमार घोष ने कहा। रंग रसिया उपन्यास रंजीत देसाई का था। सब इनकी फेमस पेंटिंग देख लेते हैं। Visual aestheticartbyzainab को अगर आप हमारा चैनल देख रहे होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब इनकी पेंटिंग्स देखती हूँ। visualaestheticartbyzainab में बेसिकली मैं अपनी पेंटिंग्स को अपलोड करती हूँ। Hans Damayanti, this painting is called Hans Damayanti. तो देखिए कितनी प्योरिटी से कितने प्यारे से कलर्स यूज़ किए गए हैं, बिल्कुल हाइपर रियलिस्टिक में, असिमेट्रिकल बैलेंस के साथ। नेक्स्ट है national gallery of modern art में एग्जिबिट है वुमेन होल्डिंग ए फ्रूट। तो ये अपने हाथ में फल लिए हुए हैं एक लेडी। नेक्स्ट है द गैलेक्सी ऑफ म्यूजिशियन। तो देखिए कितने प्यारे प्यारे से लेडीज़ को कलर किया गया है डिफरेंट डिफरेंट ड्रेस और ऑर्नामेंट्स में। ये लोग क्या कर रहे हैं तो म्यूज़िक, म्यूज़िक मतलब म्यूज़िक सिम्बलाइज कर रहे हैं, कुछ इस तरह से कैप्चर किया गया है। कलर स्कीम बेसिकली डल, मतलब बैकग्राउंड में डार्क कलर्स यूज़ किए गए हैं रैमरा टिशियन लोगों की पेंटिंग की तरह। और मेन फोकस जो है वो ब्राइट कलर्स पर है, जो ड्रेसेस फेस है वो लाइट रिफ्लेक्शन शो कर रहा है। नेक्स्ट पेंटिंग है काटी निकाल कांटा निकालती स्त्री। तो ये वाला एग्जाम में क्वेश्चन इस टाइप से आता है कि कांटा निकालते हुए स्त्री में कितनी लेडीज़ हैं, तो there are three ladies are here. तो तीन लड़कियां हैं जो कांटा निकाल रही हैं। So thanks for watching my video and do subscribe और प्रेस the bell icon.